Good morning everyone, good morning. जल्दी से जल्दी आवाज़ बताइए कि आपको पहुंच रही है। तब तक जो है मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देता हूं ताकि बाकी बच्चे भी जुड़ जाएं। जी good morning, good morning, good morning सबको good morning. Hmm good morning everyone. जल्दी से जल्दी बताइए पहले, आवाज़ आ रही है आप लोगों को? प्रॉपर तरीके से आवाज़ पहुंच रही है? हम्म जी चलिए मैं भी सुन लेता हूं अपनी आवाज़ को कि मुझे आवाज़ पहुंच रही है जो मैं बोल रहा हूं। जल्दी से जल्दी बताइए। जी आवाज़ पहुंच रही है तो बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं जी। आज हमारा सेट नंबर है थ्री। मैंने आपको बताया था कि कल मैंने सेट नंबर टू लिया था रात को, आज सुबह के लिए भी मैंने सेट नंबर थ्री बनाया था और प्लस आज शाम को भी हम SSC CGL CHSL के जो सेट नंबर फोर है वो डिस्कस करेंगे। सेट नंबर फोर आज शाम को भी आएगा, रात को नौ बजे आएगा, वो देख लेना, ठीक है। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आप सबको पता है कि मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, लेकिन आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे फॉलो करना ही करना है। रीज़न क्योंकि डॉक्टर यहाँ पे जो है Dr Vipan Goyal के टेलीग्राम चैनल के ऊपर पहली बात तो एक लाख बत्तीस हज़ार प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं और प्लस यहाँ पे जितने भी हमारे वीडियो लेक्चर्स होते हैं वो पेड कोर्सेज की जानकारी, वीडियो लेक्चर्स, पीडीएफ्स सब कुछ मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ Dr Vipan Goyal के नाम से। कल भी मैंने जो है जो भी हमारी पेंडिंग पीडीएफ्स थी वो मैंने सारी सारी शेयर कर दी है, रात को शेयर कर दी थी, तो आप देख सकते हैं। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर Dr Vipan Goyal के नाम से। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। The first is the ten thousand MCQ course. इसके अंदर हमने क्या किया हुआ है, चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं यहाँ पे डिटेल में। चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे मैंने ssc का एक अलग से फोल्डर बनाया हुआ है, तो वो भी आप देखेंगे साथ में। और इसके अलावा ssc के अलावा भी हमने अपने डिफेंस एग्जाम्स के लिए, स्टेट पीसीएस के लिए अलग अलग से फोल्डर बनाए हैं, तो वो देख सकते हैं। और इसके अंदर एक कूपन कोड है गेट टेन और विपन टेन आप लगा सकते हैं और ट्वेंटी ऑफ फेब तक जो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। दूसरा हमारा gs कोर्स है, ये पूरा का पूरा हमारा थ्योरी कोर्स है, इसमें हमने थ्योरी डिटेल में डिस्कस की है और इसमें एक कूपन कोड है वी आई पी फाइव हंड्रेड, लगा के अपना डिस्काउंट लीजिए। और आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो, दो जगह से, या तो Study IQ ऐप से आप परचेज कर सकते हैं या फिर आप वेबसाइट के ऊपर study I Q dot com पे, ठीक है। जैसे आप इसको ओपन करते हैं, Study IQ ऐप और वेब को ओपन करते हैं, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाओगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिख जाएगा थर्ड नंबर पे।
ठीक है। और फोर्थ नंबर पे आपको दिख जाएगा gs कोर्स। तो जो भी आपको कोर्स अच्छा लगता है आप परचेज़ कीजिए। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा अगर आपका exam तीन चार महीनों में है तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स को परचेज़ कीजिए, क्योंकि ये कोर्स आपके तीन चार महीनों के अंदर ख़त्म भी हो जाएगा और प्लस आपकी सारी रिवीजन भी हो जाएगी, क्योंकि हर क्वेश्चन को ऐसे एक्सप्लेन किया है ताकि नेक्स्ट क्वेश्चन जब आप पढ़ोगे उसमें आपका पहले का सार मिल जाएगा। मतलब एक ही लेक्चर के अंदर कितनी बार मैंने रेपिटेशन करी है कि आपके दिमाग में वो चीज़ बस जाए। और टेंथ gs कोर्स हमारा थियरी कोर्स है, अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो gs कोर्स लीजिए। तो अपना जो भी आपको अच्छा लगता है आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो now the question ji, start with the first question, answer देने की कोशिश कीजिए जी। बहुत बढ़िया, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग सबको, गुड मॉर्निंग। फटाफट अब आंसर देने की कोशिश कीजिए और चलें, चलिए जी। How many core industries of the Indian economy? Core industries जो हैं हमारी, जो मेनली जो बात करते हैं इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ के लिए, जो हमारे देश के अंदर इकोनॉमी को जो है बहुत ज़्यादा फोकस करती है। और इस इकोनॉमी के अंदर जो है इंडस्ट्रीज़ के अंदर कोर इंडस्ट्रीज़ कितनी हैं आपकी, टोटल आठ इंडस्ट्रीज़ हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अब कोर इंडस्ट्रीज़ का मतलब यहाँ पे यही हो गया कि जो आपके मेन इंडस्ट्रीज जो इकोनॉमी को जो है मतलब अप डाउन करती हैं, जीडीपी को अप डाउन करती हैं। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि जो इंडस्ट्री सेक्टर आता है वो आपका सेकेंडरी सेक्टर के अंदर देखने को मिलता है। तो आठ इंडस्ट्री है हमारी कोर इंडस्ट्री, मुख्य उद्योग ये हैं। और वो कौन कौन से हैं ये आपको नाम पता होने चाहिए, कौन कौन से उद्योग हैं, ठीक है। कोल वाला है, क्रूड ऑयल है, नेचुरल गैस है, रिफाइनरी है, स्टील है, सीमेंट है, फर्टिलाइज़र है और इलेक्ट्रिसिटी है। तो ये आपके आठ जो हैं आपके कोर इंडस्ट्रीज हैं, ये पता होना चाहिए। This is very very important, ये आपको याद करने हैं कैसे भी तरीके से। अगर मैं बात करता हूँ कोल की, क्रूड ऑयल की, ठीक है, और नेचुरल गैस की, ये हमें कौन सी चट्टानों से देखने को मिलते हैं? ये हमें देखने को मिलते हैं सेडिमेंट्री रॉक से, अवसादी चट्टानों से हमें देखने को मिलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक से, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, कोल जो है आपका, कोल की चार वैरायटीज होती हैं, A B L P, anthracite, bituminous, lignite और पीट। सबसे अच्छी वैरायटी एंथ्रासाइट, सबसे बेकार पीट। और उसके बाद जाओ क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल का मतलब यहाँ पे हम अगर बात करें पेट्रोल, डीजल, केरोसिन ऑयल, सबको हम अलग करते हैं क्रूड ऑयल से, तो वो कौन सा मेथड होता है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का मेथड होता है जिससे हम इसको अलग करते हैं, ठीक है। और नेचुरल गैस है, दैट्स इट. और रिफाइनरी आपको याद करनी है। स्टील आपको पता होना चाहिए, अभी हमारे देश के अंदर स्टील के लिए मिशन प्रबोधिया चला हुआ है। मिशन प्रबोधिया यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को आपने इतना डेवलप करना है कि आपको स्टील प्रोडक्शन वहाँ पे बहुत सारी हो। 300 मिलियन टन की जो है हमारी, जो 300 मिलियन टन का हमारा एक प्रोजेक्ट है इसके लिए। सीमेंट के अंदर दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, लाइमस्टोन और क्ले। लाइमस्टोन और क्ले का बना होता है, ठीक है। फर्टिलाइजर के लिए आपका एक कौन सा आपका रेवोल्यूशन था, ग्रे ग्रे रेवोल्यूशन, ठीक है। सो ये आपको ध्यान रखना है। So these are the important facts जो आपको साथ इसमें जुड़ते हैं। So these are the important facts. चलिए जी, अगला आंसर बताइए जी क्या होगा।
जी। World rhino day, world rhino day हम कब सेलिब्रेट करते हैं? वर्ल्ड राइनो डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं जी? World rhino day, world rhino day celebrate किया जाता है 22 सितंबर को। Twenty second of September is the white rhino day. Clear? World rhino day, sorry world rhino day इसको कहते हैं और इसको रोज डे भी कहा जाता है, रोज डे, रोज डे भी कहा जाता है, ठीक है। Rose day welfare of the cancer patients, यानी कि रोज डे का मतलब यहाँ पे क्या है? Welfare of the cancer patients, उनका दिवस जो होता है 22 सितंबर देखने को आपको मिलता है, ठीक है। और राइनो डे भी आपका क्या है? फोर्थ ऑप्शन बनेगा। एक चीज़ आपको और बता देता हूँ, आपको कैंसर होता है, कैंसर का मतलब क्या होता है? Uncontrolled mitosis. अगर आपका सेल अनकंट्रोल्ड टूटने लग गया, अनकंट्रोल्ड डिवीजन होने लग गई, तो उसको हम क्या कहते हैं? कैंसर कहा जाता है। कैंसर की स्टडी को हम क्या कहते हैं? ऑन्कोलॉजी। क्या कहते हैं? ऑन्कोलॉजी। जो जीन्स रिस्पॉन्सिबल है कैंसर के लिए उसको क्या कहते हैं हम? ऑन्कोजीन्स। समझ आया? ऑन्कोजीन्स। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? बहुत बढ़िया, समझ आया आप लोगों को, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पे तेईस सितंबर। तेईस सितंबर क्या होता है? इंटरनेशनल डे होता है साइन लैंग्वेजेस के लिए। साइन लैंग्वेजेस के लिए इंटरनेशनल डे, जो अपने हाथों वगैरह से साइन देते हैं उससे, ठीक है। आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। यहाँ पे देखिए जी हमारे पांच अलग अलग टाइप की वैरायटीज रहती हैं। सबसे ज़्यादा आपको पता होता है, पता होना चाहिए जो हमारे वन हॉर्न राइनो हैं, ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर में पूछा जाता है। वन हॉर्न राइनो जो है हमारे कौन से नेशनल पार्क में देखने को मिलते हैं? So these are this is a speciality of the Kaziranga national park. Kaziranga national park के अंदर जो है आपका वन हॉर्न राइनो रहते हैं और ये कहाँ पे है? असम के अंदर है। असम के अंदर देखने को आपको मिलता है, that is a one horn rhino. समझ आया? ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, one horn rhino is in the Assam. और एक बात करते हैं यहाँ पे राइनो का कॉन्सेप्ट हो गया। एक चीज़ देखिए जी क्या होता है कि अगर हम पूछे नोज़ की स्टडी, नोज़ की स्टडी क्या होती है? नोज़ की स्टडी को भी कहते हैं हम राइनोलॉजी। राइनोलॉजी क्यों? क्योंकि गेंडा गेंडे के सींग जो होता है वो कहाँ पे होता है? नाक के ऊपर, इसलिए राइनो वर्ड यूज करते हैं हम, राइनोलॉजी। अगर हम कहें कि नाक के अंदर कुछ भी टिश्यूज़ की इन्फ्लामेशन होती है, राइनाइटिस कहा जाता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पार्ट है। समझ आया जी? चलिए जी, ये अगला क्वेश्चन बताइए क्या बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए जी, M minus one L three T two are the dimensions of, ये किसकी डायमेंशन है? ये किसकी डायमेंशन है? Start with the gravitation constant. Gravitation constant क्या होता है? F is equal to G M one M two upon R square, ठीक है। तो जो जी जी की वैल्यू होती है वो होती है आपकी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। इसका मतलब क्या हो गया, इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, F into R square upon M one into M two, यही होगा। और एफ क्या होता है, एम इंटू जी, into R square, again M one M two. तो इसको हम एम से एम काट सकते हैं। तो ग्रेविटी क्या होता है, डिस्टेंस वेलोसिटी अपॉन टाइम। जो ग्रेविटी होता है acceleration due to gravity velocity upon time, और वेलोसिटी को हम क्या लिख सकते हैं, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो मतलब क्या हो गया, uh, यहाँ पे मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये बन जाएगा, मल्टीप्लाई बाय ये क्या बनेगा मीटर स्क्वायर, और उसके बाद जो है यहाँ पे क्या बन जाएगा मीटर। समझ आया? हाँ समझ आ गया आप लोगों को। तो यहाँ पे एस एस स्क्वायर यहाँ पे चला गया, एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड रुकिए, एम इंटू जी, ठीक है, इंटू आर स्क्वायर, रेडियस का मतलब बन जाएगा आपका लेंथ, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये भी बन गया। एक सेकंड रुकिए, इसका आंसर जो है ये बनेगा आपका, ये है आपकी डायमेंशन जो है, dimension is equal to M minus one L L cube T minus two, this is a gravitation constant, gravitational constant इसको कहते हैं। तो आपको मैं फॉर्मूला लिखवा देता हूँ, इसका फॉर्मूला क्या है आप देख लेना, ठीक है जी। इसका फॉर्मूला वही है, F is equal to G M one M two upon R square, इसको निकाल लेना यार, ठीक है। एफ क्या होता है, force into mass into acceleration, mass into acceleration, और ये क्या हो गया, जी की वैल्यू निकालनी है, mass M one M two upon R square, ठीक है, ये बन जाएगा। तो देख लेना आप आंसर निकाल के, वैसे निकाल भी सकते हो यहाँ पे, मास मास ऐसे बन जाएगा, और एक्सेलरेशन क्या बन बन जाएगा आपका, distance upon time square, distance का क्या होता है एल, लेंथ, और यहाँ पे क्या बन जाएगा, जी की वैल्यू निकालनी है, M one M two upon L L square, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, एम से एम कट जाएगा, जी की वैल्यू निकालनी है, ये क्या बनेगा L cube divided by T square, और इधर नीचे चला जाएगा आपका एम स्क्वायर। तो इसका मतलब क्या बन गया, ये लेंथ का क्या बनेगा आपका मीटर क्यूब, ठीक है जी, ये बन जाएगा ऐसे, और उसके बाद जो है आपका टी माइनस टू पर चला जाएगा और आपका आंसर निकल आएगा। समझ आया आप लोगों को? तो इस तरीके से आपका फॉर्मूला ऐसे निकल आएगा, M minus one L L cube T minus two. चलिए अगला आंसर बताइए। हाँ हाँ बिल्कुल यार, बिल्कुल, अरे वैल्यू ही पुट करनी है उसके अंदर, वैल्यू पुट करके निकल आएगा। जस्ट वैल्यू मैंने आपको बताई दी है कि कैसे वैल्यू निकालनी है, समझ आ गया? वैल्यू पुट कर देना, जस्ट वैल्यू पुट कर देना। हाँ बिल्कुल एम स्क्वायर की जगह कि एम आ जाएगा, बिल्कुल सही, ठीक है। जस्ट एक वैल्यू पुट करके आंसर निकल आएगा, वो ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, वैल्यू पुट कीजिए आंसर निकल आएगा। अपनी कॉपी पे करोगे आपको बहुत ईजिली समझ आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए जी, मोरेन्स जो होते हैं वो किससे बनते हैं?
मोरेन्स जो होते हैं वो किससे बनते हैं, ये क्वेश्चन है आपका, इंपॉर्टेंट है। मोरेन्स किसके बन किससे बनते हैं मोरेन्स? देखिए मोरेन्स जो बनते हैं आपको दिखाता हूँ पहले तो क्या होता है। मोरेन्स ये होते हैं, देखिए ये होते हैं एंड मोरेन्स यहाँ पे खत्म हो गए, ये होते हैं मिडिल बिल्कुल रास्ते से सेंटर से आ रहे हैं, और ये हो गए लेटरल, ये कॉर्नर से जा रहे हैं लेटरल, ठीक है, ये वाले लेटरल हो जाते हैं, ठीक है, कॉर्नर से जा रहे हैं। जैसे ये एंड मोरेन होते हैं उसके बाद जो है बा, बाद में ये छोटी छोटी चीज़ें रह जाती हैं जिसे हम कहते हैं आउट वॉश प्लेन कहा जाता है। अब मोरेन्स का मतलब क्या होता है कि जो बर्फ़ है, बर्फ़ है, पानी है, उससे क्या होगा कि जो है रेत वगैरह आई, रॉक्स के फ्रेगमेंट्स आ जाते हैं, रॉक के छोटी छोटी चीज़ें आ जाती हैं, कंकर वगैरह आ जाते हैं, तो ये सारा कुछ निकल के आता है और डैट इज़ कॉल्ड मोरेन। समझ आया आप लोगों को जी? दैट इज़ कॉल्ड मोरेन. बिल्कुल बिल्कुल, इसके अंदर रॉक फ्रेगमेंट भी होते हैं, ग्रेवल भी होता है, सैंड भी होता है, बिल्कुल होता है। और ये कौन है? ये ग्लेशियर लेके आ रहा है, ये ग्लेशियर पिघल रहा है और ग्लेशियर लेके आ रहा है, तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, दैट इज़ द आपका ग्लेशियल के कारण देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। हिमनाद क्रिया है, ये हिमनाद क्रिया है। समझ आया आप लोगों को जी? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Glacial action is the right answer, moraines. अगला देखिए, इनमें से किसे कहा जाता है टॉप स्लिप, दैट इज शीर्ष पर्ची के रूप में जाना जाता है, टॉप स्लिप के नाम से हम जानते हैं। और इसका जो नाम है वो है आपका Indira Gandhi wild life sanctuary and national park. Indira Gandhi wild life sanctuary and national park को टॉप स्लिप के नाम से जानते हैं। और ये कहाँ पे है? ये है आपका अन्नामलाई हिल्स के अंदर, अन्नामलाई हिल्स के ऊपर है। ये अन्नामलाई हिल्स कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में। तो वहाँ पे आपको देखने को मिलता है Indira Gandhi wild life sanctuary and national park, जिसे हम टॉप स्लिप कहते हैं। एक्चुअली क्या होता था कि जो टिम्बर होता है, लकड़ी, लकड़ी को ये स्लाइड कर देते थे यहाँ से, लकड़ी को क्या कर देते थे, स्लाइड कर देते थे, इसलिए हम कहते हैं टॉप स्लिप, यानी कि स्लाइड कर दिया किसको, टिम्बर को, टिम्बर को स्लाइड कर दिया, नीचे फेंक दिया, इसीलिए इसको क्या कहते थे हम, that is a top slip कहा जाता था। सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ पे है? उड़ीसा के अंदर है। पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? केरल के अंदर है। मंजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बताइए कहाँ पे है? यस बताइए फटाफट, मंजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? बिल्कुल तेलंगाना के अंदर है, बिल्कुल जी तेलंगाना के अंदर देखने को आपको मिलती है, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, फोर्थ ऑप्शन बनेगा right answer, fourth option is the correct one, yes D option बनेगा राइट आंसर, टॉप स्लिप। तो यहाँ पे देखिए Tamil Nadu forest, Indira Gandhi wild life sanctuary and national park welcomes you, clear, ये देखना है। नेक्स्ट देखिए जी, potassium permanganate is use to use to purify water as it is. क्या होता है ये जी, ये क्या होता है? पोटाशियम परमैंगनेट क्या होता है आपका, पोटाशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर होता है, जिसके अंदर क्या होता है कि जैसे हम इसको डालते हैं किसी भी चीज़ के अंदर, जितने की जितनी उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसको ये शुद्ध कर देता है, फिल्टर आउट कर देता है, जितने भी आपके बैक्टीरियाज होते हैं उसको ये कंट्रोल कर देता है, उनकी ग्रोथ को ये कंट्रोल कर देता है।
जिसके लिए इसका काम क्या हो गया, it is an oxidising agent, it is an oxidising agent. ऑक्सीकरण जो है क्रिया के कारण जो है देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ऑक्सीकरण क्रिया के कारण देखने को आपको मिलता है के एम एन ओ फोर के अंदर। बिल्कुल जी, आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, पोटाशियम परमैंगनेट। हाल फिलहाल में ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस भी किया था आपके साथ पोटाशियम परमैंगनेट का। नेक्स्ट बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट। इनमें से जो मिल्क लेट डाउन हार्मोन है वो किसे कहते हैं, बताइए जी। मिल्क लेट डाउन हार्मोन किसे कहा जाता है जी? ये क्या होता है, कौन सा आपका हार्मोन है मिल्क लेट डाउन हार्मोन जो है इनमें से कौन सा है, वो होता है oxytocin. Oxytocin is the correct answer. अगर आपसे पूछा जाए, जैसे काउज वगैरह होती हैं, बफेलोज वगैरह होती हैं, उनके इंजेक्शन भी लगा दिया जाता है, वो कहते हैं कि इंजेक्शन लगाओ, उसके जो गाय है, भैंस है, उसका दूध ज़्यादा निकलेगा। वो इंजेक्शन भी किस चीज़ का लगाते हैं, ऑक्सीटोसिन का लगाते हैं। ऑक्सीटोसिन जो एक्चुअली क्या होता है कि जब मदर हमारे, जैसे हमारी मदर जब बच्चा प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, यानी कि जब मदर जो होती है बच्चा प्रोड्यूस करती है तो उनका यूट्रस के अंदर जो मसल्स होती है ना वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती हैं। जैसी वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं मेमोरी ग्लैंड्स एक्टिवेट होती हैं और अपना मिल्क लेट डाउन हार्मोन निकालती हैं, ठीक है। ऑक्सीटोसिन करता क्या है, contraction of the uterus muscle, contraction of the uterus muscle, ठीक है, this is very important. Uterus muscle को कॉन्ट्रैक्ट कर देता है। अब यहाँ पे देखिए जी, यूट्रस को हम और क्या कहते हैं, वॉर्म कहा जाता है, वॉर्म, वॉर्म भी कहा जाता है। This is very important part, clear. ये इनको कॉन्ट्रैक्ट कर देती है, चाइल्ड बर्थ में आपको हेल्प करती है और प्लस जो है मेमोरी ग्लैंड के अंदर जो है मिल्क को आपका एक्टिवेट कर देती है, क्लियर। और यहाँ पे लिखा हुआ है आपका ईस्ट्रोजन, ये आपका सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर के लिए आपको हेल्प करता है फीमेल्स के अंदर, फीमेल्स के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स के लिए। प्रोजेस्टेरोन की अगर मैं बात करता हूं तो ये प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए आपका हार्मोन कौन सा होता है, आपका प्रोजेस्टेरोन देखने को आपको मिलता है। समझ आया जी। अब उसके बाद आ जाओ प्रो, प्रोलैक्टिन के अंदर। प्रोलैक्टिन क्या करता है, मेमोरी ग्लैंड्स के अंदर, मेमोरी ग्लैंड्स के अंदर क्या करता है आपका मिल्क को, जो मेमोरी ग्लैंड्स के अंदर जो है मिल्क की फॉर्मेशन करता है और उसको ग्रोथ में, रेगुलेशन में आपको काम करता है, ठीक है। सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा, oxytocin is the correct answer. Oxytocin ji, oxytocin is the correct answer, बिल्कुल ऑक्सीटोसिन, ठीक है। अच्छा एक चीज़ आपको और बताता हूं मैं यहाँ पे, मिल्क के साथ संबंधित है, मिल्क के अंदर कौन सी शुगर होती है, लैक्टोज शुगर होती है, और आपका एसिड कौन सा होता है, लैक्टिक एसिड भी देखने को मिलता है। अगर दूध खराब हो जाए तो लैक्टिक एसिड बन जाता है। आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा right answer, oxytocin is the correct answer, clear. तो देखिए जी, ये है the let down let down reflex, इस तरीके से देखने को आपको मिलता है। मदर मिल्क जो है जो है इजेक्ट आउट होता है इस तरीके से, क्लियर, ब्रेस्ट और द मेमोरी ग्लैंड से। क्लियर हो गया आप लोगों को। चलिए, ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है ये। चलिए अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट।
हम्म क्वेश्चन ध्यान से समझाना है। स्पून अगर हमने ड्रॉप कर दिया, एक एस्ट्रोनॉट ने ड्रॉप कर दिया स्पेसक्राफ्ट से, तो वो क्या करेगा? देखिए जब भी हम कैस-, कैसे कहते हैं कि जब भी हम, अ, स्पेसक्राफ्ट की बात करते हैं, एक स्पेसक्राफ्ट जो होता है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पर्टिकुलर हाइट के ऊपर छोड़ा जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें कि हम, अ, सैटेलाइट वगैरह छोड़ते हैं, सैटेलाइट वगैरह छोड़ते हैं तो 35,786 किलोमीटर की हाइट पे हम छोड़ते हैं, ठीक है। जैसे अर्थ घूमती है, क्योंकि अर्थ को स्ट-, अ, स्टेशन मान के चलते हैं, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट वगैरह जिसे हम कहते हैं, तो क्या होता है आपका जियो स्टेशनरी सैटेलाइट क्या होता है, इतनी हाइट के ऊपर छोड़े वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में घूमता है, जितना अर्थ घूमी उतना ही ये घूमता है, रोटेशन टाइम यानी कि 24 घंटे। तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ऐसे छोड़ा गया है कि ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी प्रॉपर तरीके से आ जाएं। लेकिन अगर मैं कहूँ ये क्यों बनेगा, ग्रेविटी के कारण, फोर्स ऑफ ग्रेविटी के कारण। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि हमने वहाँ से स्पेसक्राफ्ट से वहाँ से छोड़ दिया, तो ये क्या करेगा, जैसे जैसे आपका, जैसे हम स्पेसक्राफ्ट किसके अकॉर्डिंग चल रहा है आपका, धरती के अकॉर्डिंग, तो ये चम्मच कैसे चलेगा आपका सैटेलाइट के अकॉर्डिंग। जैसे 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 सैटेलाइट घूमती जाएगी वैसे चम्मच भी घूमता जाएगा। जैसे जैसे आपका 24 घंटे का उसका रोटेशन टाइम है तो इसका भी रोटेशन टाइम कितना होगा, 24 घंटे। ये वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है तो चम्मच भी वेस्ट टू ईस्ट ही घूमने वाला है। तो इसका कॉन्सेप्ट आपका क्या बनेगा, आपका सी ऑप्शन बनेगा। इट बोलो, it will follow the satellite speed. बिल्कुल जैसे जैसे आपकी स्पीड होगी आपके सैटेलाइट की, वैसे ही आपकी डायरेक्शन में घूमता चला जाएगा, वैसी ही चीज़ों में चलता चला जाएगा। क्लियर हो गया जी? बिल्कुल। ये सिर्फ और सिर्फ रीज़न क्या है आपका, पैंतीस, ये आपका रीज़न क्या है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट आता है इसके अंदर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? ये एक्सेलरेट करता है towards the earth with the speed of satellite, speed of satellite और plus due to the force of gravity. Clear हो गया आप लोगों को? आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर सी ऑप्शन। अगला आंसर बताइए, इसका रीजन क्या है? What was the reason behind the quit India movement in 1942? 1942 के अंदर क्विट इंडिया मूवमेंट हुई थी, सबको पता है, भारत छोड़ो आंदोलन जिसे हम कहते हैं। गांधी जी ने यहाँ पे लॉन्च किया था 8 अगस्त 1942 को, ठीक है। मैंने भी वर्ड यूज़ किया, गांधी जी ने लॉन्च किया था। लेकिन बात यहाँ पे ध्यान से समझिए कि जब भी क्विट इंडिया मूवमेंट का क्वेश्चन आता है, क्विट इंडिया मूवमेंट के लीडर कोई नहीं थे, लीडरलेस मूवमेंट थी, लीडर कोई नहीं था, ठीक है। अगर पेपर में आता है कि quit India movement was leaderless, Mahatma Gandhi, सब कुछ नाम आते हैं, तो आपने लीडर, लीडरलेस को टिक करना है। अगर वहां पे लीडरलेस ऑप्शन में नहीं आता तो महात्मा गांधी जी को टिक करना है, ये ध्यान रखना। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन की बात हुई, गांधी जी ने यहाँ पे दिया था डू और डाई का कॉन्सेप्ट, करो या मरो का नारा दिया था, स्लोगन दिया था। और यहाँ पे जो है आपका ग्वालियर टैंक से स्टार्ट किया गया था, ग्वालियर टैंक बॉम्बे से स्टार्ट किया गया था भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को।
8 अगस्त 1942 को, और आईएनसी ने 9 अगस्त को स्टार्ट किया था, ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट। अब बात यह है कि ये स्टार्ट कब हुआ था। अच्छा, ये वायलेंट नेचर थी, मतलब हिंसाजनक मूवमेंट हो गई थी, ये हिंसा वगैरह चल रही थी यहाँ पे। क्वेश्चन ये है कि इसका रीजन क्या था। अब देखिए, severe disturbance in the people, ऐसा कुछ भी नहीं था। साइमन कमीशन की रिपोर्ट, साइमन कमीशन हमारे देश में आया था 1928 में, बना कब था ये 27 में। तो ये किस चीज़ के लिए आया था आपका मोंटेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म हुए थे, जिसमें हमने बात करी थी प्रोविंशियल डायआर्की के लिए। तो यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन रिपोर्ट हमारे लिए तैयार करने आया था। इसका बहिष्कार इसीलिए किया गया था क्योंकि साइमन कमीशन के अंदर टोटल सात लोग थे और सात के साथ जो है ब्रिटिश थे, आपके ब्रिटेन वाले थे। और साइमन कमीशन आया था फोर्टी ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट में, और ये बात चल रही है फोर्टी टू की, तो ये आपका ऑप्शन नहीं बनेगा। क्रिप्स मिशन फेलियर, बिल्कुल क्रिप्स मिशन जो है आपका 1942 में आया था, और मैंने आपको बताया था क्रिप्स मिशन भेजा किसने था, विंस्टन चर्चिल ने, जो उस टाइम के क्या हैं आपके ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं, विंस्टन चर्चिल ने, ठीक है, विंस्टन चर्चिल ने भेजा था, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे। और उस टाइम पे जो है हालत इतनी ख़राब हो चुकी थी क्या कि जो आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर जो है अंग्रेज हार रहे थे। क्यों हार रहे थे? क्योंकि इनके पास सेना कम थी, और अदरवाइज जब भी ये लड़ाइयाँ लड़ते थे तो हमारी सेना लेके जाते थे, हमारे लोगों को लेके जाते थे। हमारे लोगों ने यहाँ पे इनकार कर रखा है कि हम नहीं जाने वाले, तो इसीलिए इन्होंने क्या कहा, विंस्टन चर्चिल ने बोला, क्रिप्स मिशन को भेजा, कहता कि जा इनको मना, जैसे मर्जी मना, क्योंकि इनको हमें इनकी ज़रूरत है, इंडियंस की ज़रूरत है। और इसने यहाँ पे बहुत सारे प्रपोजल दिए, लाइक फॉर एग्जाम्पल कि हम जैसे जीत जाएंगे आपकी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बना देंगे, हम सारी पावर्स आपको दे देंगे, लेकिन सब कुछ मिलेगा देश जब आप हम सेकंड वर्ल्ड वॉर जीत जाएंगे। तो मतलब हार तो खुद रहे हैं और तब भी सौदेबाजी कर रहे हैं हमारे साथ। तो ये, ये फेल हुआ प्लान, और गांधी जी ने लॉन्च किया क्विट इंडिया मूवमेंट। गांधी जी ने क्रिप्स मिशन प्लान के लिए क्या बोला था, आपका पोस्ट डेटेड चेक, जाने के ये आगे की डेट का एक चेक दे दिया गया है जो आपका कभी भी पास नहीं होने वाला, और ये वो उस बैंक का चेक है जो बैंक खुद लड़खड़ा रहा है। पोस्ट डेटेड चेक कौन है? क्रम्बलिंग बैंक। यहाँ पे बैंक का मतलब क्या है? बैंक का मतलब है अंग्रेज, ब्रिटेन। ब्रिटेन खुद लड़खड़ा रहे हैं कि हाँ जीतेंगे नहीं जीतेंगे। पोस्ट डेटेड चेक का मतलब यहाँ पे क्या है कि आज़ादी, संविधान की बात आगे की डेट को टाल दी है इन्होंने। समझ आया आप लोगों को? तो ये आपका जो है आंसर क्या बनेगा, आपका सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, क्रिप्स मिशन की विफलता। क्लियर आंसर इसमें C option is the correct answer, C option. तो देखिए जी, ये आपका प्रॉपर तरीके से पार्ट होता है। आठ अगस्त को गांधी जी ने यहाँ पे क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में बात करी थी। चलिए जी अगला आंसर बताइए जी। लॉर्ड लिनलिथगो, बिल्कुल। चलिए अगला आंसर बताइए क्या बनेगा। First field marshal of India कौन थे? फील्ड मार्शल जो हैं आपके पहले कौन थे? वो थे मानेक शाह जी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा, मानेक शाह। और सेकंड वाले कौन थे आपके? That is that is Manek Shah के बाद के एम करियप्पा।
के एम करियप्पा, ठीक है, वो दूसरे वाले थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। और आर्मी डे कब मनाते हैं हम? Army day, army day celebrate किया जाता है आपका 15 जनवरी को, फिफ्टींथ ऑफ जैन, ठीक है। और उसके बाद आर्मी डे के बाद अगर हम बात करें navy day, navy day celebrate कब करते हैं? 4 दिसंबर को। Air force day, air force day हम सेलिब्रेट करते हैं 8 अक्टूबर को, ये भी पता होना चाहिए आपको। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, right answer. Manekshaw is the correct answer, field marshal Manekshaw. चलिए जी अगला आंसर बताइए फटाफट, अगला आंसर बताइए जी। इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है कि क्या होता है, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है इसमें क्या होता है। जी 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 जी, क्वेश्चन ध्यान से समझिए, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। Start with the first point, when a conductor is placed in an electric field the charges may be induced on the surface of the conductor. ये पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। कैसे? जैसे आपने देखा होगा, जैसे बारिश होती है, बारिश जब होती है तो बिजली गड़गड़ाती है, बिजली गिर सकती है, धरती के ऊपर गिर सकती है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो गाड़ी है आपकी, गाड़ी एक मेटल की तरह काम करती है, यानी कि वो कंडक्टर की तरह काम करती है। जो मतलब क्या हो गया कि गाड़ी के ऊपर भी आपके क्या हो सकती है, इलेक्ट्रिसिटी गिर सकती है। जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी गिरेंगे तो आप तो अंदर बैठे हैं, यहाँ पे अंदर गाड़ी के अंदर बैठे हैं, तो इसीलिए क्या कहते हैं जब बारिश होती है ना तो ये ये गेट वगैरह बंद करके रखना चाहिए, क्योंकि अगर ये गिरी इसके ऊपर, ठीक है, गाड़ी के ऊपर, तो गाड़ी को कुछ नुकसान नहीं होने वाला, यानी कि आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला, क्योंकि आप जो है अंदर बैठे हैं प्रॉपर, जहां पर आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, क्योंकि आपने किसी भी चीज़ को पास होने के लिए बोला ही, मतलब पास हो ही नहीं सकती। तो inside the inside the conductor जो होती है आपकी, हमेशा इलेक्ट्रिसिटी जीरो पहुंचती है, लेकिन ये सारी इलेक्ट्रिसिटी कहाँ पे रहेगी, जो सिर्फ और सिर्फ बाहर रहेगी, आउटसाइड द सरफेस. ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, electric potential is a vector function, गलत पॉइंट है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की अगर हम बात करते हैं तो वो आपका स्केलर फंक्शन होता है, ये आपका गलत हो गया। Work done in an electric field depends on the path connecting the end points. जो वर्क डन होता है ये आपका जी पोटेंशियल डिफरेंस के ऊपर डिपेंड करता है, ये कुछ भी ऐसा नहीं है। तो ये आपका आंसर क्या बनेगा, ओनली वन, क्योंकि इसने क्या पूछा था, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। जी जी जी, ए ऑप्शन बनेगा भाई, ए ऑप्शन बनेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जो होती है वो आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है, लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की अगर हम बात करते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की बात करते हैं, वो आपका स्केलर क्वांटिटी होती है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की अगर हम बात करें तो वो आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है, लेकिन इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करते हैं तो वो आपकी जो है स्केलर क्वांटिटी होती है। गलती से भी गलती नहीं करनी है। समझ आया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ओनली वन।
Only one option is there, ठीक है, गलती नहीं करनी पेपर में, आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चलिए जी अगला बताइए, क्वेश्चन है डेंसिटी ऑफ वाटर अप्रॉक्सीमेट कितनी होती है। डेंसिटी ऑफ वाटर जो है अप्रॉक्सीमेटली कितनी होती है, अप्रॉक्सीमेटली बता देता हूँ, एग्जैक्ट बता देता हूँ आपको, 997 किलोग्राम मीटर क्यूब होती है डेंसिटी, ठीक है, और अप्रॉक्सीमेटली कितनी होगी आपकी 1000, ए ऑप्शन बनेगा। वाटर की मैक्सिमम डेंसिटी किस टेम्परेचर के ऊपर होती है, 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर देखने को मिलती है। बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है वाटर का आपका, 100 degree centigrade, 100 degree centigrade, clear. और एक होता है triple point, triple point, triple point का मतलब होता है 0 डिग्री केल्विन, ठीक है। ये एक ऐसा टेम्परेचर होता है जहां पे आपके सारे मोशंस जो है सॉलिड लिक्विड गैसेस एक जैसे रहते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ए ऑप्शन। बाकी मैंने आपको टेम्परेचर कंडीशन बताई थी, टेम्परेचर अगर आपसे पूछ लिया जाता है पेपर में कैसे निकालते हैं, C by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty divided is equal to K minus two seventy three point one five upon hundred, ठीक है। यहाँ पे सी सेल्सियस है, एफ फारेनहाइट है और के आपका केल्विन है। तो यूनिट तो आपके वैसे केल्विन होते हैं, पेपर आते हैं, लेकिन अगर आपसे पेपर में कोई भी आपको ऑप्शन मिलता है कि सेल्सियस का गिवन हो, केल्विन में निकालना है, तो आप इन दोनों को बराबर करोगे, ठीक है। और अगर आपसे सेल्सियस दे रखा हो और फारेनहाइट निकालना है तो आप इन दोनों को बराबर करके फारेनहाइट निकाल सकते हो। तो ऐसे आपको ऑप्शन पेपर में हैंडल करने हैं, ठीक है, रट्टे नहीं मारने हैं आपको जी। अगला आंसर देखिए जी क्या बनेगा। एरिट्रिया जो है कंट्री है, ये एक सौ बयासीवां देश बना था आपका यूनाइटेड नेशन का 1993 के अंदर। तो अब बात ये है कि ये कौन से कॉन्टिनेंट में देखने को मिलती है। वैसे लास्ट कंट्री जो है आपका यूएन का पार्ट बनी थी, वो बनी थी South Sudan, 193 country, South Sudan 193 member जो बना था वो ये था। अब बात ये पूछ रहे हैं एरिट्रिया के बारे में। एरिट्रिया का जो है ये कहाँ पे देखने को मिलता है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। अब यहाँ पे देखिए जी अफ्रीका है, एरिट्रिया जो है बिल्कुल आपका जो रेड सी है, बिल्कुल रेड सी के बिल्कुल नज़दीक लग रहा है, बिल्कुल रेड सी के नज़दीक लग रहा है। यहाँ पे यहाँ पे आपका जिबूती कंट्री भी ही देखने को आपको मिलती है, जिबूती, बिल्कुल जिबूती जो है एरिट्रिया के साथ है। और एक चीज़ आपको और बताता हूँ, यहाँ पे मैंने बोला रेड सी के बिल्कुल कोस्ट लाइन के ऊपर है एरिट्रिया, और यहाँ पे रेड सी है और यहाँ पे क्या है मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी और रेड सी के बीच में एक आपकी कैनाल आती है जिसे हम क्या कहते हैं, सुएज कैनाल भी इसको कहा जाता है। सुएज कैनाल जो होती है ये जोड़ती है किसको, मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ती है। मेडिटेरेनियन सी भूमध्य सागर, और यहाँ से इंडिया में एक बारिश आती है जिसे हम क्या कहते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज। वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिम जो घाट होती हैं, पश्चिमी जो है विक्षोभ आती हैं और हमारे सर्दियों में विंटर में रेन करती है, बारिश करती है नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर। This is again very important part, clear, ये आपको याद रखना है। बिल्कुल ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका के पास देखने को आपको मिलती है ये वाली कंट्री एरिट्रिया, ठीक है। चलिए जी अगला आंसर बताइए।
हम्म, अच्छा, कट, उसका चलो कैपिटल भी बता देता हूँ आपको, अगर कह रहे हो आप लोग। Asmara, Asmara is the capital, Asmara is the capital of Eritrea. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। गर्म पानी सेंचुरी जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? Garam Pani sanctuary is located at, Garam Pani sanctuary is located at, गर्म पानी जो सेंचुरी है ये कहाँ पे देखने को मिलती है? ये देखने को मिलती है आपको असम के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Diphu Assam is the correct answer, Assam is the right one. ठीक है, एक चीज आपको और बता देता हूं कि गर्म पानी सेंचुरी असम के अंदर, और ये गर्म पानी क्या है actually? Geothermal energy. Geothermal energy जो धरती से एनर्जी निकलती है उसे हम जियोथर्मल एनर्जी कहते हैं, जो हीट वाला पानी होता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? असम, बी ऑप्शन बनेगा। असम की बात करते हैं, काजीरंगा नेशनल पार्क है यहाँ पे, आ, मानस नेशनल पार्क है, नामेरी नेशनल पार्क है, ओरांग नेशनल पार्क है, दिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है। Kaziranga national park tiger reserve है यहाँ पे, Manas national park tiger reserve है यहाँ पे, ठीक है, नामेरी नेशनल पार्क आपका टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, Orang national park tiger reserve है ये, ठीक है, लेकिन दिब्रू साइखोवा जो है अकेला नेशनल पार्क देखने को मिलता है। फिर लिखा हुआ है सिक्किम। सिक्किम जो हमारा स्टेट है ये हमारा कंप्लीट स्टेट कब बना था? 36 अमेंडमेंट एक्ट 1975 के अंदर। क्लियर, याद रखना ये इस अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग ऐड किया गया था। सिक्किम के अंदर जो है Kanchenjunga national park, Kanchenjunga national park है जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट देखने को मिलता है। और सिक्किम जो है पहली हमारे देश की ऑर्गेनिक स्टेट रही है, और सिक्किम जो है आपकी ओपन डिफिकेशन फ्री स्टेट भी रही है, ओपन डिफिकेशन फ्री स्टेट भी यहाँ पे रही है ये, ठीक है, याद रखना है। जूनागढ़ गुजरात, जूनागढ़ गुजरात आपको पता होना चाहिए कि देश जब आज़ाद हुआ था तो जूनागढ़ ने हमारे साथ जो है पैचअप नहीं किया था, हमारे साथ नहीं जुड़ा था। कोहिमा नागालैंड, बस नागालैंड के लिए मैं हमेशा आपको एक चीज़ बताता हूँ जो पेपर में आता है क्वेश्चन, नागालैंड में आपका जो है ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है? That is English. English is a official language. Clear, answer इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, Diphu Assam is the correct answer, Diphu Assam. चलिए जी अगला बताइए जी, क्वेश्चन है इनमें से ऐसा कौन सा जो नेशनल पार्क है जो लिस्टेड नहीं है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर। यूनेस्को जो होता है ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस हमें प्रोवाइड करता है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. UNESCO जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस के अंदर है। और पेरिस किसकी कैपिटल है? फ्रांस की। पेरिस के और हेडक्वार्टर का, पेरिस के हेडक्वार्टर, पेरिस के अंदर और किसके हेडक्वार्टर हैं? OECD के, Organisation of Economic Cooperation and Development. अब बात करते हैं यहाँ पे कौन से नेशनल पार्क जो है आपका वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नहीं है। काजीरंगा नेशनल पार्क तो है, वन हॉर्न राइनो के लिए असम के अंदर है। सुंदरबन तो है, ये आपका वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनाया जाता है गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा, कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। केवलादेव जो राजस्थान में है, भरतपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भी है। Kanha national park is not the, Kanha national park को जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला नहीं है, और कान्हा जो है आपका मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। सो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर।
Kanha is not the ji, Kanha is not the world heritage site of the UNESCO, बिल्कुल सही, क्लियर। और अच्छा, एक एमपी के बारे में मैं आपको और बताना चाहूँगा, फॉरेस्ट एरिया जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पे है आपका, एमपी वाले एरिया के अंदर है, ठीक है। और एमपी के अंदर एक माइंस है जिसे हम क्या कहते हैं, पन्ना माइंस, पन्ना माइंस। और ये पन्ना माइंस किसके लिए फेमस है आपकी, डायमंड के लिए, डायमंड के लिए फेमस है। और डायमंड जो है आपका नेचुरल हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस है, natural hardest known substance, clear, धरती के अंदर और धरती के ऊपर। और हमारे बॉडी के अंदर सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस कौन सा है, इनेमल, यानी कि दांत, दांत का ऊपर वाला हिस्सा। आंसर इसमें जो है कान्हा बनेगा राइट आंसर। कान्हा कहाँ पे है कान्हा, ये है जी कान्हा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ आपको और बताता हूँ, यहाँ पे खजुराहो टेम्पल भी है, ये किसने बनवाए थे, ये भी एमपी के अंदर है, ये चंडेल वंश ने बनवाए थे, चंडेल वंश ने बनवाए थे, चंडेल, ठीक है, ये याद रखना है आपको। चलिए जी अगला डिस्कस करते हैं। लखनऊ सेशन जो है आपका इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो हुआ था 1916 के अंदर, ये किसके द्वारा प्रिसाइड किया गया था? लखनऊ सेशन जो है ये किसके द्वारा प्रिसाइड किया गया था 1916 के अंदर? लखनऊ सेशन को लखनऊ पैक्ट के नाम से भी आप जानते हैं, लखनऊ पैक्ट, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ें हुई थी, एक तो आपके मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट मिल गए थे, मॉडरेट्स एक्सट्रीमिस्ट मिलाने का जो श्रेय जाता है वो एनी बेसेंट जी को जाता है। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि आईएनसी और आपका मुस्लिम लीग बने, जुड़ गए थे दोबारा से, आईएनसी और मुस्लिम लीग जुड़े थे। और ये किसका श्रेय जाता था, मौलाना अबुल, सॉरी ये जाता था जिन्ना को, मोहम्मद अली जिन्ना को इसका श्रेय जाता था। अब बात यहाँ पे ये है कि 1960 में लखनऊ सेशन को प्रिसाइड कौन कर रहा था, अंबिका चरण मजूमदार। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा right answer. Ambika Charan Majumdar is the B option is the correct answer. Lucknow pact में सारी जो है गिले शिकवे हटा के सब मिले थे यहाँ पे, क्योंकि अंग्रेजों के अगेंस्ट लड़ रहे थे अब सब, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और यहाँ पे जिन्ना मैंने बोला कि आईएनसी और मुस्लिम को जोड़ने में हेल्प करा था, जिन, जिन्ना को बोला गया यहाँ पे the ambassador of Hindu Muslim unity, ambassador of Hindu Hindu Muslim unity के लिए एम्बेसडर बोला गया। ये किसने बोला था, जिन्ना को किसने बोला था, ये ये बोला था सरोजिनी नायडू जी ने बोला था। सरोजिनी नायडू जो है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया है। भारत के अंदर नागपुर से, आ, कानपुर सेशन था 1925 का, पहली भारतीय महिला जो आईएनसी चेयरपर्सन रही थी वो थी सरोजिनी नायडू। अदरवाइज सबसे पहली महिला आपको पता है 1917 के अंदर, 1917 के अंदर कलकत्ता सेशन के अंदर जो है एनी बेसेंट थी, जो आयरलैंड से आई थी, ठीक है। सरोजिनी नायडू जो है और दो, दो जगह पे और जुड़ती हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में आपने पिक्चर देखी होगी, गांधी जी के पास की पीछे एक लेडी चल रही हैं, वो सरोजिनी नायडू हैं। दूसरा पार्ट ये है कि जब आपका सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें आईएनसी ने रिप्रेजेंट किया था और आईएनसी की साइड से गए थे गांधी जी, और वहां पे एक विमेन सेक्शन को भी रिप्रेजेंट किया गया था, वो किसके अंडर किया गया था, सरोजिनी नायडू जी के अंदर किया गया था। ये भी आपको पता होना चाहिए। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option is the right answer, clear, B option. चलिए जी अगला बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए क्या बनेगा।
एलिफेंट वाटरफॉल जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? एलिफेंट वाटरफॉल जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, जल्दी से जल्दी बताइए। एलिफेंट वाटरफॉल जो है आपका जलप्रपात है, ये कहाँ पे है? So this is in the Meghalaya. Meghalaya के अंदर देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, शिलोंग के पास, ठीक है। और मेघालय को हम बोलते हैं अबोर्ड ऑफ क्लाउड्स, बादलों से घिरा हुआ है, अबोर्ड ऑफ क्लाउड्स भी बोला जाता है। और यहाँ पे तीन हिल्स हैं, गैरो, खासी और जयंतिया नाम की पहाड़ियाँ यहाँ पे। उड़ीसा की बात करता हूँ तो उड़ीसा के अंदर सिमलीपाल नेशनल पार्क है, भितरकनिका नेशनल पार्क है, चिलिका लेक है यहाँ पे, और यहाँ पे गाहिरमाथा बीच है जहाँ पे आपके ऑलिव रिडले टर्टल जो है, ऑलिव रिडले टर्टल जो है मास नेस्टिंग करने आते हैं, जो साइबेरिया से आते हैं। और इस जो मास नेस्टिंग के पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को क्या बोलते हैं, अरीबदा, अरीबदा कहा जाता है उड़ीसा के अंदर। क्लियर, याद रखना है। और मणिपुर की बात करते हैं, मणिपुर में आपका एक लेक है that is called Loktak lake. Loktak lake, वहाँ पे आपका फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जिसे हम क्या कहते हैं, Keibul Lamjao national park. Keibul Lamjao national park उसको कहा जाता है, फ्लोटिंग नेशनल पार्क है ये लोकतक लेक के ऊपर, ठीक है। उसके बाद आ जाओ मिजोरम। मिजोरम में आपका दम्पा टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है, याद रखिए। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। तो ये है जी आपका एलिफेंट वाटरफॉल। क्लियर हो गया आप लोगों को, ये कहाँ पे देखने को मिल रहा है, मेघालय के अंदर, बिल्कुल। नेक्स्ट बताइए, सॉइल वाटर रिटेंशन के लिए, सॉइल वाटर रिटेंशन के लिए इनमें से कौन सी चीज़ यूज़ करी जाती है, जल्दी बताइए जी। सॉइल वाटर रिटेंशन के लिए देखिए पहला बात करते हैं फोटोमीटर। फोटो मतलब लाइट, मीटर मतलब मापने वाला, फोटोमीटर, ठीक है। फोटोमीटर किसको मापेगा जी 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 जी, ठीक है, ये मापेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को कि कितनी स्ट्रांग है आपकी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को मापेगा और बताएगा कि कितनी जो है स्ट्रांग है आपकी, अल्ट्रावायलेट है, विजिबल है, कौन सी रेंज की आपकी लाइट आ रही है। और उसके बाद है पायरोमीटर। पायरोमीटर मापेगा आपका टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर को मापेगा। इवन सन, सन का टेम्परेचर को मापने के लिए आपका पायरोमीटर यूज़ किया जाता है, ठीक है। और फिर लिखा हुआ है यहाँ पे टेंशनोमीटर, ये है बिल्कुल सही जो आपका मापेगा क्या, that is a soil water retention को मापेगा। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। फिर लिखा हुआ है साइक्रोमीटर। साइक्रोमीटर जो है ये आपका ह्यूमिडिटी को माप, मापता है, आर्द्रता को मापता है। ह्यूमिडिटी को मापने के लिए एक और चीज़ भी होती है, that is called hygrometer. Hygrometer होता है, ठीक है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Tensiometer is the correct answer, tensiometer is the right one, D option बनेगा करेक्ट आंसर, बिल्कुल जी, ठीक है जी। फोर्थ ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। इस तरीके से देखने को मिलता है आपका प्रॉपर तरीके से, ये हमने पढ़ना कुछ भी नहीं है कि क्या होता है कैसे होता है। चलिए जी अगला बताइए, दूध सागर वाटरफॉल जो है ये क्या कहते हैं? सी ऑफ मिल्क कहा जाता है, सी ऑफ मिल्क कहा जाता है। ये कहाँ पे है दूध सागर वाटरफॉल? ये आपका है मंडोवी रिवर है, एक मंडोवी रिवर के ऊपर है। ये मंडोवी रिवर है कहाँ पे? गोवा के अंदर। और गोवा के अंदर जो है आपका बॉर्डर पर पड़ता है, Indian state of Goa and Karnataka के ऊपर पड़ता है दूध सागर फॉल। भारतीय राज्य गोवा और कर्नाटक की सीमा पर है, देखने को मिलता है दूध सागर वाटरफॉल। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, right answer, A option is the correct answer. समझ आया जी? जी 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 जी, ठीक है, हाँ। अच्छा, आ, अगर आपसे पूछा जाए ये कहाँ पे, गोवा और कर्नाटक के बीच में, अगर आपसे पूछा जाए ये कहाँ पे है, मतलब कहाँ पे वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी है या इसके आसपास कौन सा नेशनल पार्क है, तो ये गोवा का नेशनल पार्क है Mollem national park, Mollem national park, ठीक है। और आपकी आ, आ, जो है भगवान महावीर, भगवान महावीर सेंचुरी, महावीर सेंचुरी, ठीक है, उनके बीच में देखने को मिलता है आपका Dudh Sagar waterfall. Clear? Mollem national park और भगवान महावीर सेंचुरी के बीच में देखने को आपको मिलता है, that is the Dudh Sagar waterfall, milk, the sea of milk. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिखा देते हैं अगर हुआ तो, this is the Dudh Sagar waterfall, this is the Dudh Sagar waterfall. Clear? Next बताइए, who was a charioteer of, who was a charioteer of Buddha? बिल्कुल, सलीम अली बर्ड सेंचुरी भी गोवा के अंदर है और सलीम अली जी को बोलते हैं हम बर्ड मैन ऑफ इंडिया, ऑर्निथोलॉजिस्ट बोला जाता है और बर्ड्स की स्टडी को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। चलिए जी, क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, according to Buddhist tradition who was a charioteer of Buddha? Buddha के सारथी का नाम बताना है कौन था, ठीक है। देखिए जो कंथक है ये घोड़े का नाम था, हॉर्स का नाम था, ठीक है। और चैरिटर कौन थे? चन्ना। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा right answer, A option is the correct answer, A option. Clear? और बुद्ध भगवान को हम क्या कहते हैं? लाइट ऑफ एशिया के नाम से हम जानते हैं, लाइट ऑफ एशिया, और लाइट ऑफ एशिया के नाम से जानते हैं। और बुद्ध भगवान का जन्म हुआ था लुम्बिनी के अंदर और वहाँ पे एक पिलर है और वो पिलर का नाम क्या है? That is Rummindei pillar. और किसने बनवाया था ये रुमनदेई पिलर? ये बनवाया था अशोक ने बनवाया था। और अशोक ने क्या किया था? बुद्ध धर्म का प्रचार किया था साउथ इंडिया के अंदर, खास करके सिलोन और आपका थाईलैंड वगैरह देशों में। सिलोन के अंदर इसने बेटे महेंद्र और बेटी संगमित्रा को भेजा था। संगमित्रा ने जहां पे बुद्ध भगवान को बोध गया के अंदर जो है निर्वाण प्राप्ति हुई थी, वहां पे एक जो ट्री था, जो पीपल ट्री के नीचे हुई थी, पीपल ट्री काट दिया था, शशांक रूलर ने काट दिया था, शशांक रूलर ने, और उसको जो है दोबारा से लगाया किसने था? संगमित्रा ने लगाया था, ध्यान रखिए। और अशोक ने पाटलिपुत्र के अंदर जो है तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी, और ये किसके अंदर? मोगालीपुत्र तिस के अंदर करवाई थी, जिन्होंने बुक लिखी थी अभिधाम पिटक।
अभिधाम पिटक, जो आपके बुद्धिस्ट की थर्ड बुक है पाली लैंग्वेज के अंदर, क्लियर। और इसके अलावा जो है दो और भी हैं, दो बुक्स और भी हैं, विनय पिटक और सुत पिटक। सुत पिटक जो लिखी थी वो आनंद ने लिखी थी, विनय पिटक लिखी थी उपाली ने लिखी थी। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा right answer. Channa is a correct answer, Channa, clear. So guys ये हैं आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। लेक्चर अच्छा लगा, सेशन अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। बाकी जो है आप टेलीग्राम चैनल के साथ मेरे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे एक लाख बत्तीस हज़ार प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे सारे वीडियो लेक्चर्स, पीडीएफ्स और हमारे पेड कोर्सेज की जानकारी यहाँ पे शेयर की जाती है। और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, जैसे हमने यहाँ पे एमसीक्यू डिस्कस किए, यहाँ पे हम टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है मेरा। यहाँ पे हम चैप्टर वाइज जो होते हैं, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज हम इसमें एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। और यहाँ पे एक अलग से भी फोल्डर मैंने बनाया हुआ है ssc रेलवे का, डिफेंस एग्जाम्स का और आपका स्टेट पीसीएस का भी अलग से एक फोल्डर बनाया हुआ है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं। और इसके अंदर एक कूपन कोड है गेट टेन, या फिर आप विपन टेन भी लगा सकते हैं, दोनों में से कोई भी लगाइए आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। और दूसरा कोर्स है हमारा gs कोर्स, और ये है हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स, और इसके अंदर कूपन कोड है वी आई पी फाइव हंड्रेड। तो आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो? दो जगह से, या तो आप कर सकते हो Study IQ ऐप के ऊपर, Study IQ ऐप के ऊपर कर सकते हो, या वेबसाइट के ऊपर Study I Q dot com के ऊपर, ठीक है। जैसे ही आप उसको ओपन करते हैं, ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन, इस व्यू ऑल के बटन को दबाएंगे, जैसे ही आप दबाएंगे तो टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जो है आपको थर्ड नंबर पे नजर आ जाएगा और gs कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। तो जो कोर्स अच्छा लगता है आप परचेज कीजिए। अगर आप मेरे से पूछते हो, क्योंकि अगर आपका exam तीन चार महीनों में है, तीन चार महीनों में आपका exam है, तो टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स को फोकस कीजिए, चैप्टर वाइज एमसीक्यू पढ़िए और स्पेशल एमसीक्यूज पढ़िए जो उसके अंदर हैं। और अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए टारगेट कर रहे हैं तो पहले आप gs कोर्स परचेज कर सकते हैं। तो बस यही आपको कहना था। और अच्छे से पढ़िए, अच्छे से preparation कीजिए, पेड कोर्सेज से पढ़िए या यूट्यूब क्लासेस से पढ़िए, वो आपके ऊपर है, आपके ऊपर है, ठीक है। तो बस यही चीज़ है। और जो भी आपको अगर कोई भी किसी चीज़ का डाउट हुआ रिगार्डिंग पेड कोर्सेज, तो आप जो है मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम पे, इंस्टाग्राम हैंडल के ऊपर। क्लियर हो गया जी? नहीं नहीं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू नहीं, इसमें आप ले लीजिए और पढ़ना स्टार्ट कीजिए। chsl वगैरह के लिए सब कुछ चीज़ें हैं, इसको पढ़ना स्टार्ट कीजिए बिल्कुल, ठीक है जी। तो कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। So guys take care and हम चलेंगे, रात को मिलेंगे नौ बजे, ठीक है। So thank you so much, good luck and take care, bye bye.